चलिए अब बात करते हैं अब सल्फर के एसिड के बारे में। सल्फर का जो मेन ऑक्सो एसिड होता है वो होता है phosphoric, sulphuric acid, H two S O four, sulphuric acid. जो सल्फ्यूरिक एसिड है, सल्फ्यूरिक एसिड में से यदि एक ऑक्सीजन को माइनस कर देंगे, एक ऑक्सीजन को माइनस कर दिया तो ये एक फॉर्म है, तो एक ऑक्सीजन को माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या फॉर्म आ जाएगी, एक ऑक्सीजन को माइनस किया H two S O three, इसको बोलते हैं सल्फ्यूरस एसिड। एक फॉर्म से अस फॉर्म चेंज हो गया, माइनस, ये लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट में, ऑक्सीडेशन स्टेट में था। यहाँ पर जो ऑक्सीडेशन स्टेट थी प्लस सिक्स है, यहाँ पर जो सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस सिक्स है, यहाँ पर जो ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस फोर है। से ये अस फॉर्म में चेंज हो गया, इसका हम कह सकते हैं सल्फ्यूरस एसिड, सल्फ्यूरस एसिड। अब बात करें कि पायरो कैसे फॉर्म कर सकते हैं इससे। अभी इसका मोलिकुलर फॉर्मूला है, इसके मोलिकुलर फॉर्मूले में से इसका जो मोलिकुलर फॉर्मूला है, इसका मोलिकुलर फॉर्मूले को डबल कर दें, डबल करने पर क्या बन जाएगा, H two S O three का डबल कर दें तो क्या बन जाएगा, H four S two O six. तो इसमें से एक वाटर मोलिक्यूल हटा दें, एक वाटर मोलिक्यूल माइनस कर दें, तो एच टू ओ को माइनस करना हमें, एच टू ओ को माइनस करने के बाद बाकी क्या रह जाएगा, बाकी क्या रह जाएगा, एच टू, दो हाइड्रोजन रह जाएंगे, सल्फर तो एस टू और ए ऑक्सीजन फाइव ऑक्सीजन रह जाएंगे। तो इसको क्या कहेंगे, pyro sulphurous acid, H two S two O five, pyro sulphurous acid. ऐसे ही हमें और का पायरो सल्फ्यूरस एसिड बनाना, सल्फ्यूरिक एसिड बनाना है, तो वो कैसे बनाएंगे, तो जो इसका मोलिकुलर फॉर्मूला है H two S O four, इस, इसका डबल कर दें पहले, इसका मोलिकुलर फॉर्मूले को डबल करेंगे तो H four S two O eight. अब इसमें से एक वाटर को माइनस कर दें, दो हाइड्रोजन को रिमूव कर दें, एक ऑक्सीजन को रिमूव कर दें, तो मोलिकुलर फॉर्मूला बाकी क्या रह जाएगा, H two S S two O seven. ये जो मोलिकुलर फॉर्मूला था सल्फ्यूरिक एसिड का, सल्फ्यूरिक एसिड का मोलिकुलर फॉर्मूले का हमने डबल किया, उसमें से एक वाटर को माइनस कर दिया, वाटर को माइनस करने के बाद जो बचा है उसको हम कह रहे हैं पायरोसल्फ्यूरिक एसिड।
Pyrosulphuric acid. अब बात करें ऑक्सो एसिड की, कैसे बना सकते हैं इससे हम, जो पर acid H two S O four से हमें पर एसिड बनाना है। यदि जो H two S O four में एक ऑक्सीजन ऐड कर दें, एक ऑक्सीजन का एडिशन कर दें, एक ऑक्सीजन का ऐड कर दे, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, H two S O five, H two S O five. और इसका, इसका जो नाम है उसको कारो एसिड भी कह देते हैं। ऐसे ही जो ये पायरोसल्फ्यूरिक एसिड का है फॉर्मूला है, इसमें भी एक ऑक्सीजन ऐड कर दें, इसमें भी एक ऑक्सीजन का एडिशन कर दें तो हमारे पास पायरो का जो है, है ये भी हमें एक पर एसिड फॉर्म मिल, मिल सकता है जब इसमें एक ऑक्सीजन ऐड कर दें। तो फॉर्मूला होगा, एक ऑक्सीजन ऐड करने के बाद एच टू एस टू, एक ऑक्सीजन ऐड कर देंगे तो ऑक्सीजन हो जाएंगी एट। इसका नाम हम कह सकते हैं peroxo disulphuric acid, disulphuric acid, यानी कि दो H two S O four से मिलकर बना है ये। और इसमें डाइसल्फ्यूरिक एसिड में ऑक्सीजन ऑक्सीजन लिंकेज है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन लिंकेज को हम परोक्सो बोलते हैं, तो ये परोक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड है। और इसका, इसके अंदर भी परोक्सो लिंकेज है, तो इसका नाम भी है परोक्सो, दूसरा नाम जो है परोक्सो, क्योंकि एक ही H two S O four से मिलकर बना है ये, तो इसको परोक्सो मोनोसल्फ्यूरिक एसिड बोल देते हैं, मोनोसल्फ्यूरिक एसिड, क्योंकि एक ही H two S O four से मिलकर बना है, तो इसमें ऑक्सीजन ऑक्सीजन लिंकेज होता है, जिसको जब स्ट्रक्चर बनाएंगे तब बताऊंगा कि कैसे। तो परोक्सो, इसका नाम जो है परोक्सो मोनोसल्फ्यूरिक एसिड। और जो ये परोक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड है, इसका दूसरा नाम भी होता है, जैसे इसका कारो एसिड है, इसका दूसरा नाम होता है मार्शल एसिड।
परोक्सो डाइसल्फ्यूरिक का नाम कॉमन नेम होता है वो मार्शल एसिड होता है, और परोक्सो मोनोसल्फ्यूरिक एसिड का जो कॉमन नेम होता है वो कारो एसिड ज्यादा यूज होता है। इसको हम ओलियम भी कह देते हैं, इस एसिड को हम ओलियम भी बोल देते हैं। तो इसका मैं इसको हम ओलियम भी देते हैं। तो हमारा जो मेन एसिड था वो हमारा कौन था? सल्फ्यूरिक एसिड था। अब सल्फ्यूरिक एसिड से हमने क्या किया, एक ऑक्सीजन को माइनस कर दिया तो कौन, आ, कौन सा एसिड बना? अस वाला। ये सल्फ्यूरिक इक्वल फॉर्म थी ये, तो इसमें से एक ऑक्सीजन माइनस कर दिया, अस फॉर्म फॉर्म हो गई हमारे पास। अब हमें पायरो एसिड बनाना था। पायरो एसिड के लिए क्या किया, इसका जो मोलिकुलर फॉर्मूला बना था, इसके मोलिकुलर फॉर्मूले को डबल किया, उसमें से एक वाटर को माइनस कर दिया तो हमारे पास पायरो सल्फ्यूरस एसिड आ गया। अब H two S O four से हमने पायरो सल्फ्यूरिक इसका जो मोलिकुलर फॉर्मूला था उसको डबल किया, डबल करने पर उसमें से एक वाटर को माइनस कर दिया हमने, माइनस करने पर क्या बना? पायरो सल्फ्यूरिक एसिड। ऐसे ही ने एच फॉर्मूले में एक ऑक्सीजन ऐड कर दिया तो peroxo mono sulphuric acid form हुआ। ऐसे ही जो पायरोसल्फ्यूरिक एसिड था, पायरोसल्फ्यूरिक एसिड में एक ऑक्सीजन ऐड कर दिया तो फॉर्मूला क्या बना? पर एसिड फॉर्म हुआ, पर ऑक्सो एसिड फॉर्म हुआ, पर oxo acid di sulphuric acid, उसको मार्शल एसिड भी कह देते हैं, और परोक्सो मोनोसल्फ्यूरिक एसिड को कारो एसिड्स भी बोल देते हैं, और जो पायरोसल्फ्यूरिक एसिड है उसको ओलियम भी कहते हैं। एक इसमें जो एसिड होता है थायोसल्फ्यूरिक एसिड भी होता है। थायोसल्फ्यूरिक एसिड हम जब कहते हैं जब जहां सल्फर सल्फर का लिंकेज होता है तो उसका जो फॉर्मूला बनाना बनाना होता है उस अलग से बात करें कि जो H two S O four है, H two S O four के फॉर्मूले में एक ऑक्सीजन को हटाकर, एक ऑक्सीजन को हटा दें और सल्फर, एक सल्फर ऐड कर दें तो हमारे पास थायोसल्फ्यूरिक एसिड बन जाएगा। एक ऑक्सीजन को माइनस कर दिया और एक सल्फर को ऐड कर दिया। जब सल्फ्यूरिक एसिड के फॉर्मूले में एक ऑक्सीजन को रिप्लेस कर दें सल्फर से तो हमारे पास जो फॉर्मूला बनेगा उसको हम थायोसल्फ्यूरिक एसिड कह रहे हैं।
ये एक मेन एसिड होता है, ये ये बहुत यूज होता है। तो थायोसल्फ्यूरिक एसिड है, थायोसल्फ्यूरिक एसिड को बनाने करता है, एक ऑक्सीजन को रिमूव कर कर उसकी जगह पर हम सल्फर लगाते हैं तो उसको हम थायोसल्फ्यूरिक एसिड कहते हैं। थायो वर्ड हम यूज करते हैं जहां सल्फर सल्फर लिंकेज होता है। तो इसमें भी जो इसका फॉर्मूला देखेंगे, इसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला देखेंगे तो वहां पता लगेगा कि कैसे है, इसमें सल्फर सल्फर लिंकेज है। जहां भी सल्फर सल्फर लिंकेज होता है हम थायो वर्ड यूज करते हैं। तो उसके लिए एच टू एस ओ फोर से यदि हमें थायोसल्फ्यूरिक एसिड बनाना था तो क्या किया हमने, जिनको रिप्लेस कर दिया एक सल्फर से, तो वो आ, क्या बना, थायोसल्फ्यूरिक एसिड। इसके बाद अब बात करते हैं जो हमारे ऑक्सो एसिड होते हैं हेलोजन के। तो हेलोजन में हम क्लोरीन को ले लेते हैं। जो हेलोजन के ऑक्सो एसिड होते हैं चार, चार होते हैं। तो उसमें हम बात कर रहे हैं halic acid, H C L O three, इसको बोलते हैं हेलिक एसिड। यदि उसमें से एक ऑक्सीजन को माइनस कर दें, हमने इसमें से एक ऑक्सीजन को माइनस कर दिया, एक ऑक्सीजन रिमूव कर दिया हमने, एक ऑक्सीजन रिमूव करने के बाद बाकी क्या रह जाता है, एच सी एल ओ टू, तो उसको कहते हैं हेलस एसिड। इसको हम कह रहे हैं हेलस एसिड। और इसमें से भी एक ऑक्सीजन माइनस कर दें तो जो एक ऑक्सीजन माइनस करने के बाद जो फॉर्मूला बचेगा वो होगा एच सी एल ओ, इसको कहते हैं हाइपोहेलस एसिड, हाइपोहेलस एसिड। जो एसिड है, हेलिक एसिड में से एक ऑक्सीजन हेलस एसिड फॉर्म होता है, और हेलस एसिड में से एक ऑक्सीजन और माइनस कर दें तो हाइपोहेलस एसिड फॉर्म होता है। हेलिक एसिड है, हेलिक एसिड में एक ऑक्सीजन और ऐड कर दें, एक ऑक्सीजन ऐड कर दें तो पर हेलिक एसिड फॉर्म होता है। एक ऑक्सीजन ऐड कर दें तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, एच सी एल ओ फोर। तो इसका जो नाम है पर हेलिक एसिड।
कि हमारा जो मेन एसिड था इसमें H C L O three hallic acid, तो हेलिक एसिड से हेलस एसिड हमने क्या कैसे बनाया, एक ऑक्सीजन को माइनस कर दिया। अब हेलस एसिड से हमने हाइपो हेलस एसिड कैसे फॉर्म किया, एक ऑक्सीजन और माइनस कर दिया तो फॉर्मूला बन गया एच सी एल ओ। अब जो हेलिक एसिड था उसमें जब एक ऑक्सीजन ऐड कर दिया तो पर हेलिक एसिड फॉर्म हुआ। इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट देखेंगे तो इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस फाइव, इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस थ्री हेलस एसिड में, और इसमें जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो है प्लस वन, और इसमें जो ऑक्सीडेशन स्टेट है परहेलिक एसिड में वो है प्लस सेवन। ये लोवेस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में होगा, जो हाइपो एसिड होते हैं वो लोवेस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में होते हैं, ये सबसे ज्यादा लोवेस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट है, ये लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट है, ये हायर ऑक्सीडेशन स्टेट है, ये हाईएस्ट जो पर एसिड होते हैं वो हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में होते हैं। यानी कि जो हेलिक एसिड है वो, अ, हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में है और परहेलिक, अ, जो एसिड है वो हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में है, हेलस एसिड लोअर है और जो हाइपो है वो उससे भी नीचे लोवेस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है। अब जो टेबल हमने बात डिस्कस की है उसको, अ, टेबल को कंक्लूड करते हैं। हमने बात की थी जो हमारे जो मेन एसिड थे वो मेन एसिड होते हैं इक और एस फॉर्म में, उसको हम, अ, कभी-कभी बोर, बोरोन के केस में बोरिक और बोरिक भी बोल देते हैं, फास्फोरस के केस में ऑर्थोफॉस्फोरस और ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड भी कह देते हैं। अ, अब जो बो-, बोरोन का एसिड होता है वो होता है orthoboric acid H three B O three. तो उससे हमने बो-, बोरिक एसिड कैसे फॉर्म किया, उसमें से एक माइनस कर दिया H B O two. Carbon का एक ही ऑक्सो एसिड होता है carbonic acid H two C O three. Nitrogen, nitrogen का जो मेन एसिड था नाइट्रिक एसिड, और नाइट, नाइट्रिक एसिड में से एक ऑक्सीजन को माइनस कर दें तो हमारे पास कौन सा एसिड बचा, वो बचा नाइट्रस एसिड। अब जो नाइट्रस एसिड है, नाइट्रस एसिड से एक ऑक्सीजन को माइनस कर दें तो हमारे पास कौन सा एसिड आएगा, हाइपो एसिड। जो हाइपो एसिड फॉर्म हुआ है एच एन ओ बनेगा, वो अनस्टेबल होता है तो वो डाइमर की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, तो फॉर्मूला बन जाता, बन जाता है H two N two O two. तो अब बात करते हैं फॉस्फोरस, अ, एसिड के ऑक्सो, ऑक्सो एसिड के बारे में। सो फॉस्फोरस का मेन एसिड होता है, अ, और फॉस्फोरिक एसिड, इसको ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड भी कह, कहते हैं। जब इसमें से एक ऑक्सीजन माइनस कर देंगे तो हमारे पास फॉस्फोरस एसिड बनेगा और फॉस्फोरस एसिड। जब ऑर्थोफॉस्फोरस एसिड में से एक ऑक्सीजन माइनस कर दें तो हमारे पास कौन सा एसिड आएगा? पायरो हाइपोफॉस्फोरस एसिड। ऐसे ही जब हम जो मोलिकुलर फॉर्मूला है ऑर्थोफॉस्फोरस एसिड का, उसका उस वाटर माइनस कर दें तो हमारे पास जो फॉर्मूला आएगा वो आया पायरोफॉस्फोरस एसिड का। ऐसे ही जो सल्फ्यूरिक हमारे पास फॉस्फोरिक एसिड है, फॉस्फोरिक एसिड का मोलिकुलर फॉर्मूले को डबल कर कर उसमें से वाटर को माइनस कर दें तो वो हमारे पास जो आएगा वो उसको कहेंगे pyro phosphoric acid. Metaphosphoric acid बनाने के लिए हमने क्या किया, जो हमारा मोलिकुलर फॉर्मूला था फॉस्फोरिक एसिड का, ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड का, से हमने वाटर मोलिकुल को माइनस किया तो हमारा बना H P O three. H P O three stable नहीं होता, इसलिए वो, वो या तो ट्राइमर की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है या पॉलीमरिक चेन बना लेता है। H P O three thrice या पॉलीमर की चेन फॉर्म कर लेता है, एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल आपस में चेन में कनेक्टेड हो जाते हैं। सल्फर, सल्फर का जो मेन एसिड होता है सल्फ्यूरिक एसिड, और उसमें से एक ऑक्सीजन को माइनस सा बनता है सल्फ्यूरस एसिड। इसमें जो सल्फर है वो प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट में है, इसमें जो सल्फर है वो प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में है। जब हम सल्फ्यूरस एसिड है, सल्फ्यूरस एसिड का मोलिकुलर फॉर्मूले का डबल कर कर उसमें से एक वाटर को माइनस करेंगे तो हमारे पास कौन सा पायरो सल्फ्यूरस एसिड। ऐसे ही जब सल्फ्यूरिक एसिड का जो मोलिकुलर फॉर्मूला है उसको डबल कर दें हम, डबल कर कर उसमें से एक वाटर का माइनस कर दें वाटर के मोलिकुल को, तो बचेगा उसको कहेंगे पायरो सल्फ्यूरिक एसिड। जो सल्फ्यूरिक एसिड है, सल्फ्यूरिक एसिड में एक ऑक्सीजन ऐड कर दें तो हमारे पास कौन सा बनता है, क्या बनता है, एच टू एस ओ फाइव, उस जिसको कहते हैं, पेरोक्सो सल्फ्यूरिक एसिड या caro acids. H two S O four, H two S two O seven यानी पायरोसल्फ्यूरिक एसिड में एक ऑक्सीजन ऐड कर दें तो उसको मार्शल एसिड कहते हैं या पेरोक्सो डाई सल्फ्यूरिक एसिड कहते हैं। ऐसे ही जो हेलोजन है, हेलोजन के एसिड S C L O three या एल ओ टू है, तो उसमें ये अस फॉर्म में होता है, ये फॉर्म में होता है। S C L O three एक फॉर्म में है और S C L O two अस फॉर्म में है, इसको बोलते हैं हेलिक एसिड।